आपका सवाल नंबर एक है, ख्वाजा मोहिनुदीन चिष्टी की दरगाह कहा है, आपके आप्षन है, एक अजमेर, बी जैपुल, सी नई दिल्ली, दी चित्तोरगण, आपका सही जवाब होगा, आप्षन ए, अजमेर, आपका सवाल नंबर दो है, सानारगंज म्यूजियम के शहर में स्थित है, आपके आप्षन है, ए, हैदराबाद, बी जैपुल, सी बैंगलूरू, दी श्रीरंपत्नम, आपका सही जवाब होगा, आप्षन ए, हैदराबाद, आपका सवाल नंबर तीन है, समराट अशोक ने किस युद्ध के बाद बोध धर्म अपना लिया था, आपके आप्षन है, ए, कलिंग युद्ध, बी, हल्दी घाती का युद्ध, सी, चौसा का युद्ध, दी, तराइन का युद्ध, आपका सही जवाब होगा, आप्षन ए, कलिंग युद्ध, आपका सवाल नंबर चार है, दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, आपके आप्षन है, ए, अमेजन नदी, बी, नील नदी, सी, मिसिसिपी नदी, दी, यांतजी नदी, आपका सही जवाब होगा, आप्षन बी, नील नदी, आपका सवाल नंबर पांच है, कौन सा खनेज हरिदय की धड़कन को नियंत्रित करता है, आपके आप्षन है, ए, पोटेशियम, बी, जस्ता, सी, टामबा, जी, अल्यूमिनियम, आपका सही जवाब होगा, आप्षन ए, पोटेशियम, आपका सवाल नंबर चे है, बलेरिया की दवा कुनैन किस पौधे से प्राप होती है, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर साथ है, दुनिया में सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपके आप्षन है, आपका सवाल नंबर 9 है, किसी अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में आकाश कैसा दिखाई देता है, आपके आप्षन है, एक नीला, बी सफेद, सी काला, दी घूरा, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर 10 है, किस देश में चपल पहन कर गाड़ी चलाने पर सजा दी जाती है, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर 11 है, सूर्य की सता का लगभग तापमान कितना है, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर 12 है, सवाला घास के मैदान किस महादवीप में है, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आप्षन बी, अफ्रीका, आपका सवाल नंबर 13 है, किस सम्विधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर 14 है, यदि भारत का राश्च्रप्ती इस्तीफा देना चाहे तो वह अपना इस्तीफा किसे सौंपेगा, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपका सवाल नंबर 15 है, उत्तर प्रदेश में लोगसवा की सोते कितनी है, आपके आप्षन है, आपका सही जवाब होगा, आपके आप्षन है, अपना सही उत्तर कॉमेंट बॉक्स में दीजिए, और विडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, धन्यवाद